हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है, चूँकि हमारे पास रेगुलर कुछ प्रश्न भी आ रहे हैं, एक दो लोगों ने यूट्यूब पर भी पूछा है और बाकी फ़ोन के माध्यम से भी लोग ज्योतिषों को पूछते ही हैं। प्रश्न यह है कि कोरोना वायरस कब समाप्त होगा। हालाँकि मैं अपने पूर्व के एक वीडियो में बता चुका हूँ कि 25 मार्च 2020 के दिन नव संवत 2077 लग चुका है। यह आनंद संवत है और इसके साथ ही यहाँ से वर्ष का राजा भी पहले शनि था, वह राजगद्दी से उतर चुका है। अब नया राजा बुध बन चुका है, तो अब स्थितियाँ बदलने वाली है। लेकिन फिर भी बहुत से प्रश्न होते हैं, लेकिन हर प्रश्न का जवाब ज्योतिष में नहीं है। सबसे पहले तो इस बात को आप समझ लें, हर प्रश्न का जवाब जरूरी नहीं कि ज्योतिष के पास हो। ज्योतिष कोई भगवान नहीं होता है, इसलिए यह अगर आपकी धारणा है कि ज्योतिष भगवान है तो आपके मस्तिष्क से निकाल लीजिए। इस प्रकार की विचारधारा अगर आप रखेंगे तो ज्योतिष को एक अंधविश्वास रूप में ले लेंगे और फिर लोग आपका फ़ायदा उठाएंगे। तो सबसे पहले अपने दिमाग से निकाल लें। छोटी मोटी संभावनाएं, छोटी मोटी स्थितियां ज्योतिष के आधार पर देखी जा सकती है, लेकिन यदि आप कहें कि ज्योतिष ही सर्वत्र है या ज्योतिष के बिना तो कोई काम हो ही नहीं सकता, तो ऐसी बात नहीं है। ज्योतिष से भी बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें हैं, बड़े-बड़े विषय हैं, उस पर भी आपको ध्यान देना होगा। हम रोज़ सुबह उठते ही अपनी राशियां देखते हैं, लेकिन बहुत से ज्योतिषी लोग भी यह नहीं जानते कि राशियां आई कहाँ से, और बहुत से जानते हैं तब उसके रहस्य को बताते नहीं हैं। जैसे यदि आप मुझसे भी पूछेंगे तो मैं भी इस रहस्य को आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि यह एक सीक्रेट है। हालांकि मैंने एक वीडियो में आपको बताया है इसके बारे में, लेकिन आपने यदि उसे नहीं देखा तो यह आपकी गलती है, आप उस वीडियो को चूक गए हैं। तो मैंने वहाँ राशि के बारे में बताया है, तो राशि भी एक रहस्य है। मित्रों, अभी सृष्टि संवत चल रहा है, एक अरब सत्तानवे करोड़ उनतीस लाख उनचास हजार एक सौ बाईसवा सृष्टि संवत। तो सृष्टि संवत की गणना जो अगर देखें तो एक अरब सत्तानवे करोड़ उनतीस लाख उनचास हजार एक सौ बाईसवा वर्ष चल रहा है। हालांकि पृथ्वी की आयु तो इससे भी पुरानी है, लेकिन यहाँ से गणनाएं देखी जाती है और इसी आधार पर ग्रहों की गणनाएं, अर्घण और सूर्य चंद्र ग्रहण आदि की स्थितियां, पंचांग की स्थितियां देखी जाती है, तिथियों की स्थितियां देखी जाती है, सभी ग्रहों की स्थितियां देखी जाती है। कलयुग प्रारंभ हुए कितने वर्ष हो चुके हैं? 5121 साल हो चुके हैं कलयुग को प्रारंभ हुए, और यह 5122वां वर्ष अब प्रारंभ हो चुका है। लेकिन कलयुग की आयु कितनी है? कलयुग जो है वह चार लाख बत्तीस हजार वर्ष का है। तो आपको इसे भी समझना होगा। अभी तो चार लाख बत्तीस हजार वर्ष में से केवल पाँच हजार एक सौ इक्कीस साल ही निकले हैं। आप खुद ही सोच लें अब कलयुग कितना लंबा चलेगा। और यहाँ मैं एक पद्य भी लिखकर लाया हूँ रहीम दास जी का। उन्होंने लिखा है, विपत्ति भय धन ना रहे, रहे जो लाख करोड़, नभ तारे छिप जात है जो रहीम भय भोर। जब विपत्ति आती है तो बड़े-बड़े अरबोंपति करोड़पति लोगों का पैसा भी कहीं साइड पर रह जाता है और दुख उन्हें चारों तरफ से घेर लेते हैं। जैसे जब सुबह होती है, भोर होती है, तो तारे भाग जाते हैं और रोशनी आ जाती है। तो यही स्थिति है। इटली हो, अमेरिका हो, जहां विपत्ति आई है, अच्छे-अच्छे करोड़पति लोग घरों में लॉक हो गए हैं। और ऐसी स्थिति हमारे भारत में भी हो चुकी है। दूसरी और महत्वपूर्ण बात, भय। सबसे बड़ी बीमारी तो भय है, कोरोना वायरस का भय है। एक बात को सोचें आप, बिना किसी कीटाणु के तो यह बन ही नहीं सकता। किसी न किसी व्यक्ति को यह बीमारी अवश्य हुई होगी, उसी से इस कीटाणु को लिया गया। और अभी सुनने में आ रहा है कि इस कीटाणु को तो किसी ने तैयार किया और फिर छोड़ा गया जबरदस्ती। तो कीटाणु तो कहीं होगा तभी उसको तैयार किया गया। डॉक्टर्स लोग कहते हैं कि इसमें बुखार आता है, फेफड़े चोक हो जाते हैं, गला चोक हो जाता है, कफ जम जाता है। क्या यह एक सामान्य बीमारी नहीं मान सकते?
इसे सामान्य बीमारी भी तो मान सकते हैं, हालांकि इसका प्रिकॉशन ज़रूरी है। कारण कि कोई व्यक्ति यदि छींकता भी है तब भी उसे दूरी रखनी चाहिए, यह तो सामान्य बात है। किसी व्यक्ति को जुकाम होता है तो आपको उससे दूर रहना ही होता है, अन्यथा आपको भी फिर छींकें शुरू हो जाती है, जुकाम शुरू हो जाता है। यह तो एलर्जी का विषय है। मान लीजिए किसी को खुजली है, वह तौलिए से रोज अपने शरीर को पोंछता है और उसी तौलिए से यदि आप भी अपने शरीर को पोंछेंगे तो धीरे धीरे आपको भी खुजली रोग हो जाएंगे। तो यह एक सामान्य बात है। और अभी हाल ही में सुनने में आया कि गर्म पानी पियो तो यह कीटाणु बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, विषाणु बोलते हैं इसे, ख़त्म हो जाता है। तो भय सबसे बड़ी बीमारी है और उसका भय के स्रोत कौन कौन से हैं? व्हाट्सअप हुआ, फेसबुक हुआ या अन्य कोई सोशल मीडिया जिसके माध्यम से आप दो दो मिनट में खोल खोल कर देख रहे हैं कोरोना वायरस, पाँच मरीज और बढ़ गए, दस मरीज और बढ़ गए, पचास मरीज और बढ़ गए और आप दुखी होते चले जाते हैं, घबराते हैं, भयभीत हो जाते हैं। और भय, बहुत से लोग तो मुझे लगता है इटली में बूढ़े लोग इस भय से मर गए कि इतना विकसित देश होते हुए भी हमारे यहाँ लोग मर रहे हैं। बहुत से लोग तो ऐसा सोच सोच कर ही मर गए। तो आपको अपनी इम्यूनिटी के साथ साथ मानसिकता भी अच्छी रखनी होगी, स्वस्थ रहना होगा और योग प्राणायाम करने होंगे। और अभी जैसे पूरा भारतवर्ष लॉकडाउन है तो अभी वायु भी दूषित नहीं है, वातावरण भी बहुत अच्छा है। तो आप यदि आप प्राणायाम करेंगे, अच्छी सांस लेंगे, खींचेंगे, छोड़ेंगे तो आपको प्राणवायु भी अच्छी मिलेगी। जैसे ही बाजार खुलते हैं, दिल्ली, मुंबई आदि नगरों में आप देखना प्रदूषण का स्तर वापस बढ़ जाएगा, वापस बीमारियां शुरू हो जाएगी। जो श्वास के रोगी हैं वापस उन्हें मुंह ढक कर निकलना पड़ेगा। आप देखेंगे कि थोड़े दिनों बाद तो जैसे गैस सिलेंडर सुनने में आए कि अब ऑक्सीजन के सिलेंडर भी पीठ पर लगेंगे और मुंह पर मास्क लगेगा, क्योंकि ऑक्सीजन मिलेगी ही नहीं। मैंने पूर्व के वीडियो में भी बताया कि लाखों लोग कैंसर, श्वास के रोग, फेफड़ों के रोग वायु प्रदूषण से मर रहे हैं। अगर उनका प्रतिशत निकाला जाए तो महीने के दस बीस हज़ार लोग तो वैसे ही मर रहे हैं। मान लो पाँच पच्चीस लोग की जगह यदि हम असावधानी रखते और पच्चीस हज़ार लोग कोरोना वायरस से भी मर जाते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन चूंकि यह फैलने वाला रोग है, इसलिए सरकार के जो भी कानून बने उसी के अनुसार हम सभी को चलना होगा, अन्यथा यह बीमारी अगर बढ़ जाती है तो हम सभी के लिए दुखदाई हो जाती है। इसलिए सावधानी बहुत ज़रूरी है और घर में ही रहें, घर से बाहर ना निकलें।
चाहे कितनी भी तंगी आ जाए, जेब खाली हो जाए, लेकिन घर में ही रहना होगा, क्योंकि जान है तो जहान है। ऐसा मोदी जी ने भी, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है। तो अब बात करते हैं आगे अगले विषय की, कि कोरोना वायरस समाप्त कब होगा। मित्रों, हर हजार बारह सौ सालों में एक सभ्यता नष्ट होती है और दूसरी सभ्यता पनपती है। वापस लोग बैलगाड़ी पे आते हैं, कृषि से शुरुआत करते हैं और धीरे-धीरे वापस विकास की ओर बढ़ते हैं। उथल-पुथल इस धरती पे अनेकों बार हुई है। जैसा कि मैंने बताया कि एक अरब सत्तानवे करोड़ साल सृष्टि संवत, एक अरब सत्तानवे करोड़ उनतीस लाख उनचास हजार एक सौ बाईसवां वर्ष चल रहा है और इसी से हम गणनाएं करते हैं और सूर्य ग्रहण देखते हैं। इस गणना से हम सूर्य ग्रहण देखते हैं और आप उस दिन देखेंगे कि सूर्य ग्रहण वास्तव में हो रहा है। तो यह बिल्कुल सटीक तथ्य है। सूर्य सिद्धांत में आदि कई ग्रंथों में इसकी व्याख्या लिखी हुई है। तो हर हजार बारह सौ सालों में कई सभ्यताएं नष्ट हुई है। हमारे यहाँ धरती पर ज़्यादा बोझ बढ़ेगा, ज़्यादा जनसंख्या बढ़ेगी तो नष्ट तो होना ही है। और हम इसके लिए कितनी सावधानियाँ रखते हैं, पर्यावरण को कितना शुद्ध रखते हैं, हमारे स्वास्थ्य को कितना शुद्ध रखते हैं, इस पर भी निर्भर करता है। तो सबसे पहले तो इस बात पर भी ध्यान देना होगा। हज़ारों लोग हर महीने कैंसर, विशेषकर तंबाकू के रोगों से ही, तंबाकू, सिगरेट, बीड़ी आदि के रोगों से मर जाते हैं। तो कोरोना वायरस, नया वायरस आया है तो इससे भी मरेंगे लोग, तो सावधानी तो हमें रखनी ही होगी। अब सबसे पहले बिंदु पर बात करते हैं, शनि के बिंदु पर। बहुत से आपने वीडियो देखे होंगे, उसमें लोग या ज्योतिषी लोग शनि के बारे में बता रहे हैं कि शनि से यह कोरोना वायरस बढ़ा है। तो शनि जो है मकर राशि पर आया है, उससे कोरोना बढ़ा है। तो शनि तो मकर राशि पर आया है चौबीस जनवरी 2020 को सुबह दस बज बजे आया है, नौ बजकर सत्तावन मिनट मान सकते हैं। तो यह तो सत्रह जनवरी 2023 तक चलेगा। क्या कोरोना वायरस 2023 तक चलेगा? यदि इसको आधार माने, शनि को आधार माने, तो शनि तो ढाई तीन, तीन साल लगभग रहेगा। सत्रह जनवरी तेईस अर्थात तीन साल तक रहेगा। तो क्या तीन साल तक कोरोना वायरस ऐसे ही चलता रहेगा? दूसरा बिंदु, बहुत से ज्योतिषियों ने यह भी कहा है कि केतु के साथ गुरु आ गया, इस कारण से भी कोरोना वायरस बढ़ गया। अब केतु कब आया? केतु आया मार्च के महीने में, इसी साल 2019 में। ये 20 चल रहा है, इससे पहले 2019 में मार्च के महीने में केतु जो है वह धनु राशि पर आया। तो धनु राशि पर आया तो धनु राशि पर आते ही और राहु मिथुन राशि पर आया। उसके बाद में गुरु केतु की युति कब हुई? यहाँ पर यह भी स्पष्ट कर देता हूँ मैं कि 5 नवंबर 2019 के दिन धनु राशि पर गुरु आया और गुरु केतु की युति हो गई। तो बहुत से ज्योतिषी गुरु केतु की इस युति को भी कोरोना वायरस से जोड़ रहे हैं। गुरु की केतु की यह स्थिति उन्होंने कहा कि 30 मार्च के दिन समाप्त हो जाएगी, क्योंकि गुरु मकर राशि पर चला जाएगा तो कोरोना वायरस समाप्त हो जाएगा। लेकिन यदि गुरु और केतु की स्थिति से कोरोना वायरस खत्म हो जाता है, मान लीजिए अभी चल रहा है और आज 30 तारीख है, आज सुबह गुरु तीन बजकर सैंतालीस मिनट पर मकर राशि पर प्रवेश कर चुका है, तो इसका तात्पर्य यही हुआ कि आज कोरोना वायरस आज से समाप्त हो जाना चाहिए। लेकिन चूंकि गुरु वापस वक्री भी होगा, 14 मई 2020 के दिन वक्री होगा और 30 जून 2020 के दिन सुबह पाँच बजकर सत्ताईस मिनट पर सूर्य वापस धनु राशि पर चला जाएगा। तो क्या 30 जून 2020 को वापस कोरोना वायरस शुरू हो जाएगा? क्योंकि केतु तो अभी 23 सितंबर 2020 तक चलेगा धनु राशि पर, तो 30 जून से 23 सितंबर के बीच में भी ऐसी स्थिति रहेगी कोरोना वायरस वाली, क्योंकि ज्योतिषियों ने तो इस पर फलित कर दिया कि केतु और गुरु साथ में हैं तो कोरोना वायरस इसकी वजह से होता है। और मान लीजिए आज 30 मार्च के दिन गुरु मान लीजिए मकर पर चला गया, धनु से हट गया, केतु से हट गया, लेकिन वापस तो आएगा 30 जून के दिन। तो 30 जून 2020 से वापस 23 सितंबर तक केतु गुरु साथ में रहेंगे, तो उस समय भी हो सकता है कोरोना वापस आ जाए। अब मैं आपको अलग स्थिति बताता हूं। यह स्थिति थोड़ी सी हटकर है। विषाणु का कारक, विषाणु को फैलाने वाला जो कारक ग्रह है वह है राहु। अगर आप वास्तविक गणित को समझते हैं तो राहु बुद्धि को भी खराब करता है। मान लीजिए मान लीजिए किसी ने इस विषाणु को फैलाया है, उस स्थिति में भी राहु जिम्मेवार है। किसी की बुद्धि खराब होना और पूरे विश्व में हाहाकार मचना राहु की स्थिति से भी होता है। लेकिन अब राहु आर्द्रा नक्षत्र पर कब आया, ऐसी स्थिति देखनी होती है। तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि 11 सितंबर 2019, 11 सितंबर 2019 रात की दस बजकर पंद्रह मिनट पर राहु आर्द्रा नक्षत्र पर प्रवेश कर चुका था और यह स्थिति रहेगी 20 मई 2020 तक, दोपहर की एक बजकर दस मिनट तक रहेगी, 20 मई तक। अभी 20 मई आने वाला बाकी है समय। तो इस हिसाब से देखें तो यह नमी का नक्षत्र है, आर्द्रा नक्षत्र नमी का नक्षत्र। आपने देखा होगा पिछले साल 2019 में 11 सितंबर के बाद बहुत से भारत के ऐसे क्षेत्र भी थे, थे जहां पर बाढ़ की स्थिति हो गई, पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में उथल पुथल करने लग गया, बारिश बहुत अधिक मात्रा में हुई। तो यह राहु को हम समझ सकते हैं, राहु को कारण मान सकते हैं। और यह स्थिति 20 मई तक चलेगी। तो इसमें मुख्य कारण तो हम राहु को मान सकते हैं। यदि हम ज्योतिष की दृष्टि से देखें तो राहु ही विषाणु को फैलाने वाला है। 11 सितंबर 2019 से रात की दस बजकर पंद्रह मिनट से 20 मई 2020 दोपहर की एक बजकर दस मिनट तक राहु आर्द्रा नक्षत्र पर रहेगा और ऐसी स्थिति गंभीर स्थिति होती है और इसमें कोई भी विषाणु फैलना, बीमारी होना स्वाभाविक बात है। हालांकि राहु 23 सितंबर 2020 तक मिथुन राशि पर चलेगा, तो यहाँ 23 सितंबर 2020 तक सावधानियां तो रखनी ही होगी, लेकिन 20 मई के बाद 20 मई से ही या 20 मई तक स्थितियां सामान्य हो जाएगी। ऐसा यदि देखें वास्तविक तौर पर तो राहु के कारण हम देख सकते हैं। अब मैं एक महत्वपूर्ण बात और बता दूं, बहुत से लोग इसको सूर्य ग्रहण से जोड़ रहे हैं। पिछले संवत दो हज़ार छिहत्तर, संवत की बात कर रहा हूँ, सन की बात नहीं कर रहा हूँ। पिछला जो संवत था शनिवार के दिन लगा, 24 मार्च 2020 के दिन वह संवत समाप्त हुआ। उस संवत का राजा था शनि और उसमें दो सूर्य ग्रहण, दो चंद्र ग्रहण हुए। तो ऐसे सूर्य ग्रहण तो 26 दिसंबर को हुआ, उसका 6 महीने तक प्रभाव रहता है, तो 26 जून, जून तक रहेगा प्रभाव इसका, ऐसे देखें तो। लेकिन सूर्य ग्रहण तो हर वर्ष होते रहते हैं और सूर्य ग्रहण का कोई इसमें विशेष रोल नहीं है कि इस प्रकार की बीमारियां फैल जाती है, इस प्रकार की स्थितियां बन जाती है, क्योंकि हर वर्ष, क्योंकि अगले साल भी 5 ग्रहण होंगे, नए संवत्सर में भी 5 ग्रहण होंगे, तो क्या अगले साल भी ऐसी स्थितियां बनेगी? नहीं बनेगी, क्योंकि सूर्य ग्रहण तो हर साल चंद्र ग्रहण होते रहते हैं। अब बहुत से मौसम विभाग के भी जो विशिष्ट ज्ञानी लोग हैं वे भी अपनी अपनी राय दे रहे हैं। उसमें वे बता रहे हैं कि यदि गर्मी ज़्यादा बढ़ जाएगी, गर्मी बहुत अधिक मात्रा में हो जाएगी तो कोरोना वायरस ख़त्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो वे बता रहे हैं 13 और 14 तारीख के आसपास। और बहुत से ज्योतिषी भी 13 अप्रैल का दिन भी बता रहे हैं, रात को आठ बजकर इक्कीस मिनट पर सूर्य मेष राशि उच्च राशि पर जाएगा, तो सूर्य राजा है, उच्च राशि पर जाएगा तो कोरोना वायरस खत्म हो जाएगा। लेकिन ऐसी कोई स्थिति नहीं होती है। उसका कारण बताऊं, उसका कारण यह है कि हर वर्ष सूर्य मेष राशि पर 13 अप्रैल को जाता है, जो कि 15 मई तक रहता है। तो हर वर्ष 13 अप्रैल से 15 मई के बीच में क्या बीमारियां होती ही नहीं है, या किसी को सर्दी जुकाम होते ही नहीं, या कोई सर्दी जुकाम से मरता ही नहीं? नहीं, ऐसी स्थिति नहीं होती है। तो इस सूर्य को भी हम इसका आधार नहीं मान सकते। हाँ, यदि गर्मी को आधार माने तब भी मौसम विज्ञानी बताते हैं, जो भूगोल के अच्छे विद्वान हैं, वे ये बताते हैं कि 13-14 अप्रैल के आसपास टेम्परेचर बढ़ जाएगा, लेकिन उन्होंने भी वास्तविक सटीक पद्धति को नहीं अपनाया, इसलिए उन्होंने टीवी हो, अखबार हो, वहाँ पर गलत तथ्य प्रस्तुत किए हैं। एक मौसम विज्ञानी को यह पता होना चाहिए कि ऋतुएँ कब लगती है। सूर्य की डिक्लिनेशन, क्रांति, अंग्रेजी में डिक्लिनेशन बोलते हैं। सूर्य की क्रांति क्या होती है, हमारे ज्योतिष शास्त्र में इसकी पूरी गणना त्रिकोणमितीय सूत्रों के आधार पर निकाली जाती है। यदि इसकी गणना देखें तो मैं पूर्व में भी बता चुका हूं कि 21 मार्च के दिन सूर्य भूमध्य रेखा पर आता है। यदि आप में कोई ऐसा जानकार है जो भूगोल का जानकार है तो उसे पता होना चाहिए 21 मार्च और 23 सितंबर के दिन दिन रात बराबर हो जाते हैं और उस दिन सूर्य की क्रांति शून्य हो जाती है, जीरो डिग्री हो जाती है। और 21 मार्च के बाद सूर्य उत्तर गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश कर देता है। और ऐसी स्थिति को देखें तो यदि 11 अप्रैल की स्थिति देखें तो उस दिन 8 डिग्री पर सूर्य की क्रांति होगी, अर्थात कन्याकुमारी, भारत का अंतिम छोर जो है कन्याकुमारी पर सूर्य लंबवत चमकेगा। किस दिन? 11 अप्रैल के दिन। तो यह मान के चलें कि सूर्य का प्रवेश अब हमारी धरती पर 11 अप्रैल के दिन होने वाला है। और यदि ग्रीष्म ऋतु की बात करें, ग्रीष्म ऋतु की बात करें तो ग्रीष्म ऋतु तो हमारे वेदों में 5000 साल पहले ही लिख दी। शुक्र मास, मधु माधव शुक्र शुचि, शुक्र मास कब लगता है? शुक्र मास जो होता है वह सूर्य की मधुमास 30 गते होती है, 30 दिन, माधव मास 30 दिन का होता है, 60 डिग्री ये हो गई। और उसके बाद जो इकसठ डिग्री, इकसठवीं डिग्री जो होती है, और उसे यदि हम यों राशि अनुसार डिग्री माने तो वहाँ 31 डिग्री के लगभग हो जाता है, क्योंकि सूर्य 19 अप्रैल 2020 के दिन रात्रि आठ बजकर पंद्रह मिनट पर वृषभ राशि पर प्रवेश करेगा। यह सायन राशि है। निर्यन की गणना ज्योतिष शास्त्र में बाद में की गई, सायन की गणना ही वास्तविक गणना है। तो 19 अप्रैल 2020 रात्रि आठ बजकर पंद्रह मिनट पर ग्रीष्म ऋतु प्रारंभ हो जाएगी। और 19 अप्रैल के दिन सूर्य की परम क्रांति जो होगी, परम क्रांति तो नहीं बोलते, क्रांति जो होगी वह 11 डिग्री होगी। और 11 डिग्री का अर्थ यह हो गया कन्याकुमारी से भी काफ़ी अंदर, भारत के अंदर इसका प्रवेश हो चुका होगा। और 19 डिग्री जिसे हम कहते हैं कि मुंबई वाली स्थिति, मुंबई 19 डिग्री पर बसा हुआ है, तो मुंबई पर 26 मई के दिन यह लंबवत सूर्य चमकेगा।
तो सारी स्थितियाँ क्लियर है कि 19 अप्रैल 2020 से गर्मी अपना प्रकोप रूप धारण करेगी और गर्मी की ऋतु उसी दिन लगेगी, बसंत ऋतु उस दिन समाप्त हो जाएगी। अभी वर्तमान में बसंत ऋतु चल रही है, लेकिन भारत के मौसम विज्ञानियों और बहुत से ऐसे लोगों को ऋतुओं का ज्ञान ही नहीं है, विशेषकर ज्योतिषियों को भी पता नहीं है। तो आप किसी भी पंचांग को यदि खोल कर देखेंगे तो आपको पता लगेगा उन्नीस अप्रैल के दिन ग्रीष्म ऋतु लगेगी और रात को आठ बजकर पंद्रह मिनट पर सूर्य जो है वह प्रवेश करेगा ग्रीष्म ऋतु में और वहाँ से शुक्र मास प्रारंभ हो जाएगा, जो हमारे यजुर्वेद के तेरहवें अध्याय में लिखा हुआ है। तो उसे वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। शुक्र और शुचि दो महीने होते हैं ग्रीष्म ऋतु के। तो यह ग्रीष्म ऋतु 22 जून तक चलेगी। तो 19 अप्रैल के बाद सारी स्थितियाँ सामान्य हो जाएगी। यदि राहु को देखें तो मैंने जैसा आपको बताया कि 20 मई 2020 को दोपहर एक बजकर दस मिनट तक रहेगा आर्द्रा नक्षत्र पर, उसके बाद सारी स्थितियाँ सामान्य हो जाएगी और कोरोना वायरस जैसी स्थितियाँ हमारे देश में नहीं रहेगी, क्योंकि यहाँ पर अगर गर्मी के हिसाब से भी देखें तो ग्रीष्म ऋतु उन्नीस अप्रैल से ही लग जाएगी और राहु को देखें तो 20 अप्रैल के दिन राहु भी आर्द्रा नक्षत्र से उतर जाएगा। तो ऐसी स्थितियाँ समाप्त हो जाएगी। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप अवश्य इसे शेयर भी करें और यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे कहीं नोट भी कर लें। हो सकता है मैं वीडियो को भी डिलीट भी कर दूं या गलती से डिलीट भी हो जाए, इसलिए थोड़ा सा इसको आप चाहें तो नोट भी कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।